कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर ने नरेंद्र मोदी पर की गई टिप्पणी को फिर सही ठहराया। उन्होंने कहा कि मैंने तब भविष्यवाणी नहीं की थी। मणिशंकर के इस बयान के बाद BJP कांग्रेस पर हमलावर हो गई। BJP ने इसे राहुल गांधी की सोची समझी साजिश करार दिया। गौरतलब है कि 2017 में मणिशंकर अय्यर ने अपने ब्लॉग में नरेंद्र मोदी को नीच आदमी कहा था।
राहुल गांधी जी ने मणिशंकर अय्यर को इसलिए आगे किया है कि कम वो चुनाव तो हार गए, कम से कम गाली गलौज तो कर लें। वो कितनी गाली देंगे, लास्ट फेज का चुनाव है और इसके बाद उनको अच्छी तरह से मालूम है कि नरेंद्र मोदी जी 23 तारीख के बाद शपथ लेने वाले हैं, भारत के प्रधानमंत्री बनने वाले हैं और कांग्रेस को न्यूनतम सीट मिलेगी। ये किस तरह की भाषा है? कांग्रेस के नेता चुनाव के मैदान में इस तरह की भाषा बोलेंगे? मणिशंकर अय्यर हो या प्रियंका गांधी हो जो कायर कह रही हैं, सैम पित्रोदा अलग तरह के बयान दे रहे हैं, नवजोत सिंह सिद्धू अलग तरह का बयान दे रहे हैं। कांग्रेस को गाली गलौज में यकीन है, उसको लोकतंत्र में यकीन नहीं है।
मणिशंकर अय्यर ने जब प्रधानमंत्री जी के विरुद्ध अपशब्द बोले थे तो राहुल गांधी ने उनको निकाला और फिर राहुल गांधी ने उनको वापस ले लिया पार्टी में। अब राहुल गांधी को बताना चाहिए देश की जनता में कि उन्होंने वो जो नौटंकी करी थी वो किसके लिए करी थी, निकालना और फिर वापस लेना। और फिर से राहुल गांधी ने कहा कि आप अपने उस शब्द को जो उन्होंने अभद्र शब्द नीच जो इस्तेमाल किया था प्रधानमंत्री के विरुद्ध, उसको आपने कहा कि आप इसको जस्टिफाई करके दिखाओ। तो ये सब जो है ये राहुल गांधी बौखलाए हुए हैं व्यक्ति, उनको समझ नहीं आ रहा है कि अपनी बहन को लाने के बाद भी वो कुछ उनकी कांग्रेस बचने वाली नहीं है, इसलिए वो एक-एक अपने प्यादों को सामने कर रहे हैं और इस प्रकार की हरकत कर रहे हैं।
तो मणिशंकर अय्यर, सैम पित्रोदा, नवजोत सिंह सिद्धू, प्रियंका वाड्रा, ये सब वही लोग हैं जो सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री के ऊपर निजी टिप्पणी, आरोप और गाली दे रहे हैं। और ये, ये कोई सेकंड श्रेणी के नेता नहीं है, ये सब गांधी परिवार के सदस्य और गांधी परिवार के सबसे नजदीक लोग हैं। तो राहुल गांधी की जो मानसिकता है और उन, उनको उनके मनोबल बढ़ाने के लिए ये सब गाली गैंग जो है, ये सब इस प्रकार की प्रतिदिन कोई नया गाली दे रही है।
कांग्रेस की मानसिकता में नीचता है। 2014 में भी यही अपराध किया था, जनता ने सबक सिखा दिया, 44 सीटों पर कांग्रेस सिमट गई थी। कांग्रेस का सोच नीच है, उनका विचार नीच है, उनके कर्म नीचतापूर्ण है। और इसीलिए जब सिखों का नरसंहार होता है 84 में, तो उसके बारे में कहते हैं उनके नेता सैम पित्रोदा गुरु हैं राहुल गांधी के, हुआ सो हुआ, भ्रष्टाचार करे हुआ सो हुआ, आतंकवाद का समर्थन करे हुआ सो हुआ। ये सोच नीचता का सोच है, महानीच सोच है ये, और यही सोच कांग्रेस को डुबाएगा।
मणिशंकर अय्यर राजीव गांधी के दोस्त रहे हैं और वो एक प्रकार से दुनिया के एक बहुत बड़े नेता हमारे लोकप्रिय प्रधानमंत्री को नीच कह रहे हैं, भले वो नीच स्तर का कहें। इससे बड़ी शर्मनाक बात कोई हो नहीं सकती है। ये इस बात का संकेत है कि कांग्रेस पार्टी अभी तक ये स्वीकार नहीं कर पाई है कि नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं। हम इसकी भर्त्सना करते हैं और मणिशंकर अय्यर से लोग कांग्रेस को डुबा रहे हैं और डुबाएँगे। देश में रिएक्शन होगा इसका।
तो आपने सुना बीजेपी नेताओं को मणिशंकर अय्यर के नीच आदमी वाले बयान पर टिप्पणी करते हुए।